Hello everyone, welcome to G Centrick और आईआईटी माइंडसेट की सीरीज में, जहां पर हम देख रहे हैं कि पिछले 20 सालों में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे हैं और उनको सॉल्व करते टाइम पे क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है, या आप सॉल्व करते टाइम पे ऐसी क्या गड़बड़ करते हैं जिसको हम यहां पर पहले से एग्जामिनेशन में बैठने से पहले रेक्टिफाई कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, IIT Roorkee का GATE 2009 का क्वेश्चन है, डबल ई का। और इस क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट पहली बार जब देखते हैं तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। इसमें थोड़ा सा एसी का पार्ट रहेगा, बट चूंकि मैं बता चुका हूं कि एसी एनालिसिस हम लोग सेपरेटली सारे क्वेश्चंस करेंगे 20 साल के, बट ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा एसी का एक छोटा सा बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट लगेगा जो कि आपको पता होगा, ठीक है, क्योंकि ये सीरीज देखने वाले जितने भी लोग हैं वो already full course network theory का पढ़ चुके हैं तभी देख रहे हैं। तो थोड़ा छोटा मोटा जो मैग्नेटिक कपल सर्किट या फिर छोटा मोटा एसी का कॉन्सेप्ट बीच बीच में कभी आ जाए तो वो आप कर सकते हैं। बाकी तो हम लोग लार्ज पोर्शन जो है एसी एनालिसिस का वो अलग से देखेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि सर यहाँ पे कैपेसिटेंस निकालना है तो क्या करें, <coughs> तो क्या ओपन या शॉर्ट वाला जाए, इंडक्टर होता तो शॉर्ट कर देते, कैपेसिटर है तो क्या ओपन कर देते, या देखो यहां पर क्या है, पूरे इंटायर सर्किट में एक डिपेंडेंट सोर्स है। आपने बताया था कि अगर सिर्फ डिपेंडेंट सोर्स हो तो वो सर्किट क्या रहता है, डेड सर्किट रहता है। तो उसको एक्टिव करने के लिए हमें कम से कम एक इंडिपेंडेंट सोर्स लगाना पड़ेगा। ये कहीं ना कहीं थेवेनिन्स थ्योरम के टाइम पे मैंने पढ़ाया है आपको कि डिपेंडेंट सोर्स है। वैसे तो मैं डिपेंडेंट सोर्सेस के बारे में बेसिक्स में ही आपको बता चुका हूं, बट जैसे हम लोग आरटीएच या फिर जेडटीएच निकालते हैं तो वहां पर हमने सीखा था कि जब भी कभी, है ना, याद है ना case 3 full course network theory में थेवेनिन्स मॉडल में आर इक्विवेलेंट या थेवेनिन्स रेजिस्टेंस या थेवेनिन्स इंपिडेंस निकालने के लिए हमने तीन केस डिस्कस करे थे। एक था ओनली इंडिपेंडेंट सोर्स, सेकंड था जिसमें हमारा डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट दोनों हो, और तीसरा केस था सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंट हो तब कैसे डील करेंगे। तो जब भी डिपेंडेंट सोर्सेस है पूरे सर्किट में तो इसका मतलब ये डेड सर्किट है, इसको एक्टिव करने के लिए हमें एटलीस्ट एक एक्टिव सोर्स या एक हमारा इंडिपेंडेंट सोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो यहां पर हम क्या करेंगे, एक इंडिपेंडेंट सोर्स लगाएंगे यहां पे, चूंकि एसी है, क्योंकि यहां पे क्या है सिर्फ रेजिस्टेंस होता तो हम लोग डीसी से काम चला लेते, बट रेजिस्टेंस के साथ साथ कैपेसिटेंस भी है, इसलिए हम क्या करेंगे एसी वोल्टेज सोर्स लगाएंगे, ठीक है। एक वोल्टेज V और ये A और B है ना, दो टर्मिनल, ठीक है। तो इसको VAB बोल देते हैं थोड़ी देर के लिए, है ना। हमने एज्यूम कर लिया, 1 2 भी कर सकते हो, AB भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिएगा यहां पर हम क्या करेंगे, अगर यहां से देखेंगे तो इस वोल्टेज और इस करंट का जो रेशो कहलाएगा उसको बोलेंगे हम लोग ZAB impedance. क्या हो जाएगा, VAB divided by current. इस वोल्टेज सोर्स से निकला हुआ करंट जो कि I one current है, है ना, नोटेशन के हिसाब से क्या है, वही करंट, यहाँ से वो करंट और ये करंट एक ही बात है, तो इसको I one ही बोल देते हैं। तो V A B divided by I one का रेशियो हमें क्या देगा, Z A B. Z A B का मतलब है कि इस एंटायर सर्किट में जब हम यहाँ से देखेंगे तो हमें इक्विवेलेंट इंपिडेंस नजर आएगा। अब इस इंपिडेंस के अंदर होता क्या है, इसके अंदर होता है एक रियल पार्ट और एक इमेजिनरी पार्ट। रियल पार्ट को हम बोलते हैं रेजिस्टेंस और इमेजिनरी पार्ट को डिपेंडिंग के सिचुएशन के इंडक्टेंस है, कैपेसिटेंस या दोनों है, है ना, तो उसको बोलते हैं हम लोग रिएक्टेंस। क्या बोलते हैं, रिएक्टेंस। तो इस जेड ए बी को अगर हम लोग थोड़ा सा इधर खोलें और चूंकि ये आरसी सर्किट है, है ना, आरसी सर्किट है, तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि आर ए बी, ठीक है, और माइनस जे एक्सी। एक्सी बोले तो ये इसको थोड़ा सा और अच्छे से खोल देते हैं, ये हो जाएगा वन अपॉन, है ना, एक्सी को क्या लिखते हैं हम लोग, one upon omega C, one upon omega C. और सी ए बी क्या है, ए बी, क्योंकि जेड ए बी है तो यहाँ पे R A B, C A B और X B, X C A B भी कर सकते हो आप चाहो तो, ठीक है। तो इसका मतलब है आपसे क्वेश्चन में पूछा है the equivalent capacitance of the input loop of the circuit shown in the figure. यहां से देखने के बाद, यहां से अगर, अगर सर्किट को देखते हैं आप तो आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना है और चार ऑप्शन आपको गिवन है। इसका मतलब है कि सर अगर मैं यहां वोल्टेज और करंट का रेशो लेके आ जाऊं किसी तरीके से, तो इसका मतलब है कि वो रेशो मुझे कहीं ना कहीं R A B minus J X C देगा। ये माइनस क्यों लगाया, ऑलरेडी सारा चीज फुल कोर्स में पढ़ाया हूं मैं, ठीक है। तो इसका मतलब इस स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर कर लेंगे, जो हमारा रेशो की जो, अ, वैल्यू के फॉर्म में जो एक्सप्रेशन आएगी उस एक्सप्रेशन को इस एक्सप्रेशन से कंपेयर करेंगे और कैपेसिटेंस की वैल्यू निकाल देंगे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग यहां पर, तो इसमें हमें इन दोनों का रेशो बनाना है। इसका मतलब देखो यहां से I one current जा रहा है और यहां से डिपेंडेंट करंट सोर्स आ रहा है 49 इंटू I one. तो अगर मैं यहाँ केसीएल देखूं और यहां पे अंदर जाता हुआ करंट देखूं तो I one और 49, अ, plus I one plus forty nine I one, तो कितना हो जाएगा, 50 I one हो जाएगा करंट। और यहां से प्लस और माइनस, क्योंकि जहां से एंटर करता है वहां से पॉजिटिव। तो यहां पर अगर हम लोग इस लूप में, इस लूप में इक्वेशन देखें तो V A B, V A B one और वन दोनों सीरीज में है तो टू कर देते हैं, तो minus two K into I one. Minus क्यों लगाया, क्योंकि प्लस माइनस बाद वाला साइन लेते हैं हम लोग, दोनों को ऐड कर दिया मैंने, साथ में लिख दिया, अलग अलग नहीं लिखा, ठीक है। वन प्लस वन टू कर दिया, two K into I one, then minus fifty I one, ठीक है, माइनस फिफ्टी आई वन, और साथ में यहाँ पे जो इसका रिएक्टेंस है, डायरेक्ट कैपेसिटेंस मत यूज कर लेना है ना। हमने सीखा है एसी सर्किट में कि रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस में तो कोई दिक्कत नहीं, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस जब भी आए तो उनको ओमिक वैल्यू में चेंज करना है। ओमिक वैल्यू में चेंज करने का मतलब है कि रिएक्टेंस फॉर्म में चेंज करना है। तो यहाँ रिएक्टेंस फॉर्म में चेंज करेंगे तो minus J by omega C. अब बोलेंगे सर ये ओमेगा क्या है, हमें कंपेयर करना, ओमेगा हमें नहीं पता क्या है, किस फ्रीक्वेंसी पे बात कर रहे हैं, तो ये हम वोल्टेज की जो फ्रीक्वेंसी होगी उसी फ्रीक्वेंसी पे हम लोग लेंगे, ठीक है। चलिए इक्वल टू क्या हो गया, जीरो हो गया, इक्वल टू जीरो हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से। तो V A B equal to, ये उस साइड में ले जाते हैं, डिवाइडेड बाय आई वन इसको ले आते हैं तो कितना हो जाएगा टू के, ठीक है, और उस minus minus plus then again minus, तो minus J by divided by omega into capacitance कितना है ये hundred, hundred micro farad into, और ये कितना है फिफ्टी, ये कितना है आपका fifty, fifty I one, I one इधर की साइड में लेके आ गए, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको जब सॉल्व कर लेंगे, इसको जब सॉल्व कर लेंगे तो टू के माइनस जे बाई पचास, पचास दूना सो वन बाई टू, तो वन बाई टू का मतलब है कि zero point five, zero point five, और माइक्रो है ten to power minus six, ऊपर जाके टेन टू द पावर, चलो ऊपर जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें स्टैंडर्ड तो एक्सप्रेशन जो कंपेयर करना है वो नीचे की साइड में ही कैपेसिटेंस है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं नीचे ही लिखे रहने देते हैं टू, है ना। और याद रहे ये माइक्रोफेराड में, ये काय में है माइक्रोफेराड में, V A B divided by I one और दैट इज जेड ए बी, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्सप्रेशन से कंपेयर करें स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन से, तो रेजिस्टेंस कितना, आर ए बी कितना है टू किलो, और यहाँ पे omega C A B minus minus, बिल्कुल साइन भी सेम है, ऐसा नहीं कोई साइन गड़बड़ हो जाए। और यहाँ पे जहाँ सी ए बी लिखा है वहाँ पे क्या है टू है, इसका मतलब है कि two microfarad is the correct answer for this question, ठीक है। ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। मजा आया क्वेश्चन में। तो इस तरह के क्वेश्चंस में देखियो कई बार थोड़ा सा आपको दिमाग चलाना पड़ेगा। अब कई सारे स्टूडेंट का सोचना होगा कि सर ये हंड्रेड माइक्रोफेराड का जब हम यहाँ से देखेंगे इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस तो इसका क्या रूल ही नहीं है, है ना। ऐसा भी डाउट आ सकता है कि सर सिर्फ आपने तो ये डायरेक्ट हंड्रेड को ही लिया, आपने पूरा सॉल्व जब सॉल्व कर रहे हैं तो सिर्फ हंड्रेड को ही लिया, इस वाले कैपेसिटेंस को तो आपने टच तक नहीं किया, तो क्या इसका, इसका कोई भी वैल्यू एडिशन इसके अंदर है या नहीं है? तो इसका आंसर है बिल्कुल है। वो इन द फॉर्म ऑफ क्या है, यहाँ से जो करंट जा रहा है 49 इंटू आई वन, इस वाले करंट के फॉर्म में सारा का सारा उसका क्रेडिट जो है, उसका जो रोल है वो इसके अंदर समावित है। हमने वहाँ से करंट, इस वाले लूप से जो भी करंट है वो डायरेक्टली हम लोगों ने इसमें लिया है। सिर्फ इस लूप की बात थोड़ी करी हमने, I one ही है इस लूप में, तो 49 इंटू आई वन तो कहां से आ रहा है, इस साइड से आ रहा है, तो वो ऑटोमेटिक टेक केयर कर लिया है कि इस वाले कैपेसिटेंस या इस वाले लूप का इफेक्ट इसके अंदर, ठीक है। तो ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, कोई भी लूप देख रहे हैं तो उस लूप के अंदर जितने भी रिक्वायरमेंट पैरामीटर है, रिक्वायर्ड पैरामीटर सारे आ जाने चाहिए, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, कई सारे स्टूडेंट को एक बार में ये बनता नहीं है, बट इस तरह के क्वेश्चंस क्योंकि आर इक्विवेलेंट निकालना तो बहुत लोगों को आता है, बट एल इक्विवेलेंट हो जाए या सी इक्विवेलेंट पूछे तो उस टाइम पे हमें क्या करना है, अगर प्योरली कैपेसिटेंस का होता है ना तो बड़ा आसान है, सारे के सारे कैपेसिटेंस लगे रहते तब तो आप सीरीज पैरेलल के कॉम्बिनेशन आपको पता ही है, प्योरली इंडक्टेंस होता तो भी कर लेते। जब मिक्सिंग में आए तब आपको क्या करना है, इंपिडेंस निकालना है, और इंपिडेंस निकालने के बाद हो सकता है यहाँ क्वेश्चन आर ये बोल सकते थे कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना है, वो भी पूछा जा सकता था। तो जब भी कभी मिक्सिंग में आए आर के साथ में इंडक्टेंस या आर के साथ में कैपेसिटेंस या दोनों ही, उस केस में आपको इंपिडेंस निकालना है। तो इस क्वेश्चन में हमने क्या सीखा कि जब भी कभी इस तरीके कॉम्बिनेशन वाली चीजें आए तो हमें इंपिडेंस निकालना है, उसके बाद जो पूछे वो हमें कमेंट करना है। तो पूरा का पूरा network theory मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, full subject available at G Centric application, Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। iOS user my institute app download करिए, और अगर आपसे ORG कोड पूछेगा तो जी सेंट ORG कोड आप डाल दीजिएगा, ठीक है। डायरेक्टली iOS यूजर के लिए ऐप स्टोर से जी सेंट्रिक के नाम पे एप्लीकेशन नहीं है, माई इंस्टीट्यूट के नाम से है, माई इंस्टीट्यूट। उसमें जब आप जाएंगे रेड कलर का लोगो होगा, उसको डाउनलोड करके जी सेंट ORG कोड पूछेगा, ऑर्गेनाइजेशन कोड, वो डाल के आप अपना एप्लीकेशन चला सकते हैं। 188 lectures में 450 बेहतरीन क्वेश्चंस कराए हैं। उसके बाद क्रैश कोर्स भी है, पीडीएफ नोट्स भी है। क्रैश कोर्स में 150 प्लस न्यूमेरिकल एडिशनल करवाए हैं। डाउट सॉल्व कर सकते हैं आप चैट के थ्रू। अब इसका प्राइस 290 नहीं रहा है ना, अब प्राइस हो गया है 399 रुपीज, ठीक है। इसके लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था। ये वीडियो देख रहे होंगे तो हर साल 10 अगस्त के आसपास हमारा प्राइस बढ़ता है, तो 299 नहीं है, अब 399 आपको मिलेगा, ठीक है गाइस। तो मुझसे कोई भी कंसल्ट करना चाहते हैं, कोई भी अपना क्वेरी, कोई भी डाउट रिगार्डिंग प्रिपरेशन, तो आप चैट बॉक्स पे जी सेंटर के ऐप डाउनलोड करके चैट बॉक्स पे अपना मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। Okay, thank you.